हेलो मेरे प्यारे बच्चों, क्या हाल हैं और तैयारियां कैसी चल रही हैं? देखो, कई बार ना बच्चे ऐसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं ना, मेरे पास जवाब नहीं होता। जैसे अभी रिसेंटली भी किसी स्टूडेंट से मेरी बात हो रही थी, तो he said sir मैंने ना तैयारी शुरू कर रखी है। मैं कहा अच्छा, बट क्या मुझे कैट करना चाहिए? मैंने पहले भी इस बारे में बताया, उसने मुझे सीधा बोला सर मैंने ना कैट के क्वेश्चन भी किए हैं, तो क्या हुआ मेरे से वो क्वेश्चन नहीं हुआ, मेरा डीमोरलाइजेशन ज्यादा हो गया। मतलब यार क्या आप देखो, सबसे पहली बात ये CSAT 2024 है ना, इसे भाई हल्के में तो लेना मत, मैं अभी बता रहा हूँ, इसे हल्के में मत लेना गलती से भी, क्योंकि जो CSAT 2023 था ना, उसमें यही हुआ बच्चों के साथ, उसमें हल्के में ले लिया गया। तो जब उन्होंने हल्के में लिया ना, ठीक है, तो क्या हुआ, तो उनको लगा कि भैया लेवल तो बहुत ज्यादा है। तभी बच्चों को लग रहा है किसी एक बच्चे ने बोल दिया कैट कर लो भाई, सरासर नाइंसाफी होगी आपके साथ अगर आप ये करोगे। अगर आप कुछ अच्छा कंटेंट कर लो ना, जिसे कहते हैं आप कॉन्सेप्ट करो पहले और पीस केयर करो। पीस केयर क्या है भाई? पेशेंस के साथ प्रैक्टिस। बस मैं एक ही बात कहता हूं, जिस बच्चे ने CSAT के लिए डेली काम है, ज्यादा नहीं कह रहा आपको, एक आवर या एक आवर पंद्रह मिनट, अगर आप ज्यादा भी कहें, बस जीएस के साथ सवा घंटा निकाल लो, आपका CSAT हो जाना है, क्लियर। बट वो जब होगा जब आपने कॉन्सेप्ट कर रखे हैं और आपने आपको आप क्या कर रहे हो, सिर्फ आप प्रैक्टिस के पॉइंट ऑफ व्यू से एक से सवा एक घंटे को यूटिलाइज कर रहे हो, ठीक है। बट अगर आपने नहीं किया तो आप कोर्स लीजिए, उसको देखिए अच्छे से, फिर आप करिए, फिर बड़ा मजा आएगा आपको करने में। क्योंकि अक्सर होता क्या है, जब आप किसी भी टॉपिक की तैयारी करते हो ना, आपको बेसिकली आप क्या करते हो, आप किसी बुक को फॉलो करते हो, है ना। क्या उस बुक में वो सारा एडवांस सोल्यूशन मिलेगा आपको? इसमें क्या मिलेगा आपको? इक्वेशंस वाले क्वेश्चन, मतलब वेरिएबल यूज किया होगा, मतलब आपको क्या किया होगा, वेरिएबल यूज किया होगा। बट वेरिएबल हमने जमा नहीं यूज करना, कहने का मतलब बिल्कुल ही यूज नहीं करना। तो भाई और बुक बुक फॉलो करनी छोड़ दो। तो सर कहां से पढ़े, कहां से पढ़े? तो यहां से पढ़िए। जो हमारा CSAT का लेटेस्ट बैच है वो स्टार्ट हो चुका है, जिसके अंदर क्या आपके पास <laughs> टाइमिंग क्या है, तीन बजे से बेटा साढ़े चार बजे टाइमिंग है मेरी, ठीक है, डेली की। अच्छा, फोर डेज अ वीक है, हफ्ते में चार दिन क्लासेस है। क्या फायदा है इसका? फायदा बताता हूं अभी। टोटल लेक्चर्स कितने हैं? 180 प्लस। ये ए और बी सेक्शन में बटा हुआ है, ठीक है। सेक्शन ए में क्या है मेरे 90 लेक्चर्स, सेक्शन बी में क्या है मेरे 90 प्लस लेक्चर्स। अब मेरी बात सुनो, ये मेरे पास क्या है, ये मेरे पास ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन बैच है, ठीक है। ये मेरे पास ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन बैच है, क्लियर। मतलब क्या है कि अगर बाई चांस कभी आप नहीं भी क्लास लगा पाए, नहीं भी क्लास में आ पाए, या आप ऑनलाइन ना लगा पाए, कभी बारिश होगी, ठंड होगी तब भी ठीक नहीं है, या कोई भी रीजन हो सकता है एक्स वाई जेड, कभी इंटरनेट नहीं चला या पहुंच नहीं पाए, तो क्या करो, इसको आप रिकॉर्डिंग्स भी देख सकते हो, आप रिकॉर्डिंग भी देख सकते हो, बिकॉज आपको इसका रिकॉर्डेड सेशंस भी मिलेगा साथ में, क्लियर। नेक्स्ट क्या मेरे पास, देखो मैंने बताया अभी ये जो नब्बे लेक्चर है ये आपको क्या मिल रहे हैं, ये आपको लाइव मिल रहे हैं यहाँ पे इस लाइव बैच में, ठीक है। ये 90 प्लस लेक्चर, इसके बारे में भी मैं आपको भी खुल के बताऊंगा, क्लियर। इस 90 में क्या बेटा, 50 क्वांट के लेक्चर हैं, 25 लॉजिकल के लेक्चर हैं और 15 आपके पास इंग्लिश के डेडिकेटेड सेशन आपको लेक्चर्स आपको देखने को मिलेंगे, क्लियर। इसमें आपके पास प्रीवियस ईयर लेक्चर्स कितने हैं, आपके 15 बेटा प्रीवियस ईयर लेक्चर मिलेंगे। इसमें आपको ये कौन सा है, ये जो आपका 90 प्लस है, एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने मिलेंगे, 50 प्लस। यहाँ पे लाइव मेंटरशिप सेशन कितने मिल रहे हैं, 30 प्लस, क्लियर। तो ये हो गया ये जो 180 प्लस लेक्चर्स का डेटा है, क्लियर। चलिए उसके साथ आपको बहुत कुछ मिल रहा है, बहुत कुछ मिल रहा है। कोई डाउट हो ना बेझिझक nine five one triple seven one six five one इस नंबर पर कॉल करो या इस नंबर पर व्हाट्सएप करो, आपकी मर्जी है, जैसा आप चाहोगे वैसे टीम आपके साथ जुड़ेगी, क्लियर है बेटा। अब देखो जरा, ये तो हो गई बैच के बाद, इसको छोड़ के क्या है आपके पास, देखो सबसे पहले आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा वीकली शेड्यूल। इसमें क्या है आपका वीकली शेड्यूल, क्लियर। अब वीकली शेड्यूल कैसे, कि जो आपको लेक्चर दिख रहा है पोर्टल पे, मतलब वीकली शेड्यूल में आपको ये पता चलेगा भाई आपके अपकमिंग लेक्चर्स कौन कौन से, भाई कौन कौन से लेक्चर्स आपके आने वाले हैं, क्लियर। अब इसमें क्या है देखो लेक्चर्स, इस लेक्चर में सबसे पहले क्या मिल रहा है आपको, लेक्चर की पीडीएफ मिलेगी। इस लेक्चर में क्या मिल रहा है सबसे पहले मेरे बच्चों आपको लेक्चर की पीडीएफ। नंबर दो पे मिलेगा रिसोर्सेज, और नंबर तीन पे मिल रहा है प्रैक्टिस पीडीएफ। ये तीन चीजें आपके पास प्री अपलोडेड मिलेंगी। जैसे जैसे सबसे पहले मैं बात करूं लेक्चर पीडीएफ, लेक्चर पीडीएफ क्या बोला है भाई बेटा, ये वो डेटा होगा, वो प्रैक्टिस शीट होगी, वो पीडीएफ होगी जो मैंने क्लास में डिस्कस करनी है। मतलब आपके पास पहले पहुंच जाएगी तो आपको बार बार क्वेश्चन नोट करने की जरूरत ही नहीं है जो ऑनलाइन वाले बच्चे हैं, क्लियर। नेक्स्ट क्या है, रिसोर्सेज क्या है, रिसोर्सेज मेरे पास उस चैप्टर का वो पार्ट होता है जहां पे कुछ डिस्कशन हो सकता है, कुछ आपके पास वन लाइनर हो सकते हैं, कुछ आपके पास शॉर्ट क्वेश्चंस हो सकते हैं, कुछ डेफिनेशंस हो सकती हैं जो उस चैप्टर को समझने में आपकी हेल्प कर। मेरे प्यारे बच्चों नंबर तीन में क्या आपके पास प्रैक्टिस शीट। प्रैक्टिस शीट क्या होगी, जिस तरह के क्वेश्चन प्रश्न हमने आज लेक्चर में किए, उसी तरह के कुछ मिलते जुलते क्वेश्चंस या वैसे ही कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस उस शीट में होंगे और उसको फुली डिस्कस किया जाएगा। कब? ये मेरा साढ़े चार से पांच बजे, यानी कब बेटा? ये तीस मिनट। इस तीस मिनट में मैं इस प्रैक्टिस शीट को आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो ये मेरा प्रैक्टिस शीट प्लस या कम कहो डिस्कशन सेशन होगा तीस मिनट का, हर कक्षा के साथ, हर क्लास के साथ, हर मेरे लेक्चर के साथ। क्लियर? उसके बाद हर वीक होगा आपका वीकली टेस्ट। हर क्या होगा आपका? वीकली टेस्ट। अभी वीकली टेस्ट क्या है? वीकली टेस्ट क्या होगा? जो हमने पूरे वीक में किया उसका एक पंद्रह से बीस क्वेश्चन का आपका टेस्ट होगा, जिसमें सारे के सारे पूरे हफ्ते के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे या कुछ नए क्वेश्चंस होंगे जो आपको टेस्ट के तौर पे दिए जाएंगे। क्लियर? ये कब होगा? ये होगा आपका हर संडे को एक बजे। हर संडे को मेरा बेटा एक बजे होगा ये सेशन आपके पास। क्लियर? या ये आपका टेस्ट, इसका सोल्यूशन देखो मैक्सिमम जगह पे क्या होता है, जब आप इस तरह का कोई टेस्ट देते हो ना, वो आपको एक पीडीएफ पकड़ा देंगे या ग्रुप में शेयर कर देंगे या कुछ कि भैया देख लीजिए। वहां पे क्या होगा, वहां पे वैसा सोल्यूशन नहीं होंगे जैसे क्लास में कराऊंगा। कंफर्म कह सकता हूं अगर बीस क्वेश्चन है तो मैं कह सकता हूं मैक्सिमम टू मैक्सिमम चार या पांच क्वेश्चन के सोल्यूशन वैसे होंगे, अदरवाइज इक्वेशन से होंगे। बट हम आपको देंगे इसका वीडियो सोल्यूशन, हम आपको देंगे बच्चों इसका वीडियो सोल्यूशन जो आपके पास नेक्स्ट क्लास के पहले अपलोड हो जाएगा ऑटोमेटिकली। क्लियर? तो ये इस बैच की शानदार बातें हैं जो मैंने बताई। बेसिकली इसको नाम पता क्या दिया मैंने? जीरो टू हीरो। कि अगर आपको UPSC CSAT का कुछ नहीं आता, क्वांट से डर लगता है, नहीं नंबर बन रहे, इक्कीस में दिया, इक्कीस में दिया, बाईस में दिया, तेईस में दिया, नहीं सिलेक्शन हुआ जस्ट because of CSAT, तब क्या होगा? तब आप आइए मेरे साथ जुड़िए, विश्वास के साथ कह सकता हूं खाली हाथ नहीं जाओगे, क्वालिफिकेशन करवा के ही जाओगे, कंफर्म है। और कम से कम हम नब्बे से सौ मार्क्स का पढ़ेंगे, इससे कम की तो भाई बात ही नहीं करनी। क्लियर? तो आज हम करने वाले हैं सेशन नंबर थ्री। चलिए उसके पहले एक और इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं आपको बता दूं, वो है बेटा मेरा व्हाट्सएप ग्रुप, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, प्लीज इसको भी आप ज्वाइन कीजिए for upcoming videos and data. Clear? चलिए चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। आज का क्वेश्चन नंबर वन का देखो क्या कर रहा है मुझे, ये है मेरा पार्ट थ्री और दो हज़ार तेईस का पेपर है। A three digit number ABC on multiplying with D gives three seven D D where A B C and D are different non-zero digits. What is the value of A plus B plus C? बहुत सुंदर क्वेश्चन है ये। आप देखो वैसे बेसिकली नंबर सिस्टम का बोल रहे हो, वैसे बेसिकली बेसिक एलिमेंट्री मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है। क्लियर? देखो क्या दिया, देखो भाई मुझे क्या दिया, मुझे दिया ए बी सी, इसको मुझे डी से मल्टीप्लाई करना है और मेरा क्या आना चाहिए, देखो ध्यान से, मेरा जो नंबर आउटकम है ना वो आना चाहिए थ्री सेवन डी डी।
देखो मैं आपसे एक बात बताऊं, मेरी बात ध्यान से सुनना। देखो अगर मैं इसको बेसिकली लिखूं, स्ट्रक्चर कैसा होगा, hundred A plus ten B plus ये कुछ ऐसा होगा। बेसिकली अगर मैं इस क्वेश्चन को देखना चाहूं तो ऐसा ही होगा। चलो जी, अगर ऐसा ही होगा तो ध्यान से समझो। देखो इस इक्वेशन को डी से मल्टीप्लाई करना है मुझे, ठीक है, या इसी भी आओ। देखो मतलब ये वाला tenth unit sorry and tenth, ये दोनों सेम होने चाहिए। कैसे हो सकते हैं? देखो सपोज करो यहां पे मैंने वन रखा ना, डी को मैं कुछ भी रख लूं, सी को मैं वन रख लूं, डी को मैं कुछ भी रख लूं, तो यहां पे जो भी आएगा वही आएगा। बट उससे फायदा क्या, उससे मेरा नुकसान है, उससे मेरा नुकसान है, क्योंकि यहां पे फिर मुझे सेम नंबर लाना पॉसिबल नहीं होगा। क्लियर? तो कैसे आएगा भाई ये नंबर, ये थोड़ा सा आपको सोचना पड़ेगा, ये थोड़ी सी आपको एनालिसिस करनी पड़ेगी। देखो सपोज करो ये मैंने चार लिया, ये मैं आठ लेता हूं, आठ चौके बत्तीस, दो आ गया तीन। मैं एक एग्जांपल लेके दिखा रहा हूं छोटा सा। देखो इसका मतलब यहां पे दो होना चाहिए, बेसिकली यहां पे दो होना चाहिए। अगर मैं यहां पे डी और बी को मल्टीप्लाई करूं, इसका मतलब उसमें तीन ऐड करना है, यानी एंड में मुझे क्या चाहिए होगा, नाइन चाहिए होगा, और ये डायरेक्टली कभी भी नहीं आ सकता। अच्छा उल्टा करके देखो, इसको उल्टा करो जरा, अगर मैं इसको आठ लूं, इसको चार लूं, तो तब भी नहीं होगा। क्लियर? तो ये केसेस बड़े सारे केसेस बनते हैं आपके पास, बट जो एक स्टैंडर्ड केस होता है ना उसकी बात करो जरा। देखो सपोज करो मैंने यहां पे लिया चार और यहां पे लिया मैंने छह, ठीक है, मतलब यहां पे कितना आना चाहिए, या इसको उल्टा लो, छह नहीं बनेगा, मुझे चार चार और छह को ऊपर लो, छह को अगर मैं लेता हूं ऊपर, चार को मैं लेता हूं छह ऊपर चार यहां, मतलब यहां पे छह चौका चौबीस बन गया। ठीक है, थोड़े डिस्कशन करेंगे इस क्वेश्चन को भी हम, पहले मैं आपको सॉल्व करवा दूं। छह चौका चौबीस, चौबीस यानी दो, इसका मतलब यहां पे मुझे चार चाहिए, यहां पे मुझे चार चाहिए, तो यहां पे चार कैसे आएगा पहले ये बताओ, यहां पे चार कैसे आएगा? अच्छा एक बात बताओ, अगर यहां पे चार है, अगर यहां पे चार है तो क्या मैं इसे नौ ले लूं? क्लियर? क्योंकि नौ चौके छत्तीस और एक सैंतीस आ गया, यानी यहां पे कैरी मुझे सिर्फ वो वन करवाना है। मैं आपको अभी बात बोलूंगा, जब भी ऐसा क्वेश्चन हो ना, आप यूनिट डिजिट को देखो और लास्ट वाले मतलब मैक्सिमम डिजिट को देखो, ये वाले, क्योंकि जब भी मुझे बी वाला समझ आ जाएगा, इसका मतलब मेरे पास क्या होगा, मुझे चार चाहिए, अगर मैं इसको तीन पुट करूं बी को, चार तीन बारह दो चौदह, चार एक, तो इसका मतलब सी मेरा कितना आया, छह, डी मेरा कितना आया चार, बी कितना आया तीन और ए कितना आया मेरा नौ। क्लियर? तो अगर ए नौ आ गया, नौ दस ग्यारह बारह छह अठारह, अठारह मेरा आंसर आ गया, बिल्कुल। तो आप क्या कर सकते थे, आप सबसे पहले क्या करना था, एक यूनिट डिजिट का दिखा लो, जैसे मैंने चार निकाला, उसके बाद सबसे पहले फर्स्ट वाले डिजिट पे चले जाओ, ठीक है, क्लियर। चलिए प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जल्दी से नोट कर लीजिए, नेक्स्ट पे चल रहे हैं, क्योंकि केसेस तो बहुत सारे बन सकते हैं, मुझे स्टैंडर्ड केसेस की बात करनी होती है कि यहाँ पे मुझे बराबर चाहिए, मेरे को क्रैक कहाँ से मिला, नौ आ सकता है, आप बत्तीस पे भी जा सकते हो बट वहां पे पांच चाहिए होगा फिर आपको, क्लियर। फिर यहाँ पे दिक्कत पैदा हो सकती है कहीं ना कहीं आपके लिए। चलिए for any choice of values of X Y and Z the six digit number of form X Y Z X Y Z is divisible by, ये क्वेश्चन तो मैं क्लास में भी करवाता हूँ, जब भी याद रखना, जहां पे वन डबल जीरो वन आ जाए ना, इसके मल्टीप्लाई क्या है, सात गुना ग्यारह गुना तेरह, ये ऐसा नंबर है जिसके तीनों के तीनों जो फैक्टर्स हैं पूरा प्राइम नंबर्स हैं। वही क्वेश्चन देखो X Y Z X Y Z, ये नंबर बेसिकली क्या है, ये ऐसा है X Y Z triple zero plus of X Y Z, ऐसा कुछ है। अच्छा एक्स वाई जेड कॉमन लो, कितना आ गया थाउजेंड प्लस वन, तो एक्स वाई जेड ऑफ कितना आ गया। क्वेश्चन में क्या दिया, for any choice of value of X Y Z the digits number of the form X Y Z X Y Z X Y Z X Y Z is divisible by, क्या दिया पहले सात एंड ग्यारह ओनली, गलत, ओनली गलत, ओनली गलत, क्योंकि X Y Z into of seven into of eleven into of thirteen, ये मेरे पास सही आंसर है, यानी ऑप्शन नंबर डी। ज्यादा समय लगना नहीं था इस क्वेश्चन में, तो हमने लगाया भी नहीं भाई। चलो 125 identical cubes are arranged in the form of cuboidal block. How many cubes surrounded by uh, cubes from each side? देखो सीधी सी बात है, इसका फॉर्मूला होता है बता देता हूँ, क्लियर। देखो ये होगा, ये नहीं होगा क्या, पांच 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 पांच, ऐसा कुछ बनेगा। इसका सीधा सा फॉर्मूला होता है n minus of two cube, तो फाइव माइनस टू, इसका क्यूब कितना आ गया आपके पास twenty seven, option number A is the right answer. Clear? जिस क्वेश्चन में टाइम लगना नहीं, मैं लगाऊंगा भी नहीं। हाँ जी, ये है अच्छा question. How many distinct eight digit number can be formed by rearranging the digits of the number one one two two three three four four such that odd digit occupy odd position and even digit occupy even position? बहुत शानदार क्वेश्चन है आपका। चलिए इसको करिए जरा कोशिश, ट्राई कीजिए प्लीज करने की। कम ऑन, शाबाश।
देखो मुझे एक एट डिजिट का नंबर दिया है, उसमें क्या है one one two two three three four four. Question क्या कह रहा है आपसे कि how many digits, how many distinct eight digit numbers can be formed by rearranging the digits of the number 1 1 2 2 3 3 4 4 such that odd digit occupy odd places and even digit occupy even places, even places। देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, <coughs> ये मेरे पास आठ नंबर्स हैं। क्लियर? मैं यहां से शुरू करता हूँ, odd even odd even odd even and odd even. ध्यान से समझना है क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्लियर? ध्यान से समझना, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, अभी कभी चुटकियों में कर लेंगे। देखो यानी ऑड प्लेसेस एक दो तीन चार, यानी चार मेरे पास कौन सी प्लेसेस हुई बेटा? क्या चार मेरे पास ऑड प्लेसेस हुई? क्लियर? अच्छा इवन प्लेसेस कितनी हुई? एक दो तीन चार, चार इवन प्लेसेस हुई। यानी चार ऑड पोजीशंस को आप कैसे रेक्टिफाई करोगे, यानी कैसे आप लगाओगे? अगर फोर ऑड है और आपके नंबर्स भी कितने ऑड, एक तीन या एक एक तीन तीन चार है, तो क्या बोलोगे? फोर फैक्टोरियल बोलोगे, है ना? कि अगर सिर्फ ऑड प्लेसेस को फिल करने की बात है फोर फैक्टोरियल, क्योंकि चार ही प्लेसेस हैं और चार ही मेरे पास ऑड नंबर्स हैं। क्लियर? अगर फोर इवन की बात करोगे आप कैसे करोगे? फोर फैक्टोरियल। बट यहां पे अभी भी एक क्वेश्चन है, यानी ये तो फिल कर दिया, ये तो हमने फिल कर दिया, बट नीचे क्या देखो ऑड ऑड कितने हैं भाई? एक बार दो फैक्टोरियल, दो फैक्टोरियल, दो फैक्टोरियल एंड दो फैक्टोरियल। क्लियर? ठीक है जी। तो ये कितना हो गया? Four into three to two factorial into of और into three into divided by two into two into two into two. तो ये कितना हो गया? दो दूनी चार, ये दो फैक्टोरियल से दो फैक्टोरियल, दो दूनी चार, ये कितना हो गया? चार तिया बारह तिया छत्तीस, ऑप्शन नंबर से बिल्कुल सही है इस क्वेश्चन का आंसर। क्लियर? तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए चैनल को, बहुत बढ़िया क्वेश्चन चल रहे हैं और हम कर रहे हैं दो हज़ार तेईस का जो अभी का पेपर हुआ उसको डिस्कशन। क्लियर? तो बहुत अच्छा पेपर है, कर रहे हैं इसको डिस्कस आराम से। और देखो लाइटली करवा रहा हूँ, ऐसा नहीं मैं भाग दौड़ में, बिल्कुल आराम से। हाँ, जिस क्वेश्चन में नहीं लगना टाइम, जिसको फैक्टोरियल वो क्वेश्चन था अपना। चलिए जी, ये क्वेश्चन है टाइम एंड वर्क से, ट्राई करो जल्दी से ट्राई कीजिए प्लीज इस क्वेश्चन को।
चलिए भाई देखिए जरा, A B C working independently can do a piece of work in 80 days, 16 days and 12 days respectively. A alone work on Monday, B alone on Tuesday, मतलब ए काम कर रहा है सिर्फ मंडे को, बी काम कर रहा है only alone work on Tuesday and C on Wednesday. A alone again work on Thursday. इसका मतलब ये ऑल्टरनेट का केस है। ये कौन सा केस है आपका? ये आपका ऑल्टरनेट वाला सीधा सीधा प्यारा सा केस है। क्लियर? अब देखो जरा, ABC working independently can do a piece of work in 8, 16 and 12 days. यानी अगर मैं टाइम ऑफ ए की बात करूं 8 डेज है, टाइम ऑफ बी की बात करूं मैं 16 डेज है, टाइम ऑफ सी की बात करूं मैं 12 डेज है। ठीक है, 8 16 12, एलसीएम लो जरा, सबसे बड़ा नंबर उठाओ 16, 16 दूनी 32, 32 8 और 12, 8 से कटता 12 से नहीं कटता, 16 तेरह अड़तालीस, अड़तालीस लिखो 48। एफिशिएंसी ऑफ ए कितना आ गया 6, एफिशिएंसी ऑफ बी कितना है 3, एफिशिएंसी ऑफ सी कितना आपके पास 6, 3 एंड 4। क्लियर? इसका मतलब अगर मैं बात करूं डे 1 पे कौन काम करेगा, या मंडे को बोलो आप, मतलब फर्स्ट डे में कौन काम करेगा, ए काम करेगा, और कितना काम कर देगा भाई 6, इसको मान लो 48 यूनिट्स मान लो, है ना, कुछ भी, तो unit per day, unit per day, unit per day. Clear? ये तीन चीजें बड़ी इजी सी हैं। डे 1 पे ए काम करेगा 6, डे 2 पे यानी ट्यूसडे को काम करेगा 2, डे 2 पे कौन काम करेगा बी, कितना काम करेगा बेटा 3। डे वेडनेसडे को कौन काम करेगा यानी डे 3 पे कौन काम करेगा सी, और कितना काम करेगा 4। यानी आप कहोगे थ्री डे वर्क कितना आ गया 6 4 10 3 13। यानी अगर मैं बेसिकली बात करूं, मुझे वो काम देखना है जो पहले 3 दिनों में इन तीनों बंदों ने या एबीसी ने, बच्चों ने मिलके, भाई बहनों ने मिलके किया होगा बेटा। ठीक है, अगर मैं 6 डे की बात करूं, यानी इसको मैंने 2 से मल्टीप्लाई किया, इसको भी 2 से कर दो, 26 यूनिट आ गए। इसको करो जब 3 से मल्टीप्लाई यानी 9 डे, इसे भी करो जरा 3 से मल्टीप्लाई, कितना हो गया। यानी बेसिकली मुझे करना क्या है, ये मेरा स्टेप अननेसेसरी था 6 वाला, मैंने करके क्यों दिखाया कि डायरेक्टली जाओ भाई कि 13 का ऐसा मल्टीपल ढूंढो जो 48 से कम हो, 13 3 39, तो 39 काम करने के लिए मुझे कितने दिन लगेंगे, 9 डेज लगे। इसका मतलब होपफुली आपने नोट कर लिया होगा।
चलिए इसका मतलब क्या है कि नाइन डे वर्क कितना हो गया, थर्टी नाइन हो गया, क्लियर। नेक्स्ट डे का काम कितना होगा, यानी टेंथ डे पे कौन काम करेगा, पहले दिन ए, चौथे दिन ए, फिर आला, ना, ना, फिर कौन करेगा, फिर भी तो यही करेगा, क्लियर। यानी देखो एक दो तीन चार पे पांच छह सात पे आठ नौ, फिर कौन करेगा, फिर भी तो यही करेगा। देखो हो कैसे रहा है, यानी मैं फर्स्ट डे की बात करूं, सेकंड डे की बात करूं, थर्ड डे की, ए करेगा, फिर बी करेगा, सी, फोर्थ पे, फिफ्थ पे, सिक्स पे, सेवन्थ पे फिर बी करेगा, ये एट्थ पे, नाइन्थ पे, यानी टेंथ डे पे कौन काम करेगा फिर ए। भाई टेंथ डे पे ए करेगा तो कितना काम करेगा भाई, एफिशिएंसी ऑफ ए कितना था आपके पास, फोर्टी एट काम था, और कितने में कर रहा था ये, आठ, तो छः प्लस छः यानी कितना होगा फोर्टी फाइव। कितना काम बचा, work remaining forty eight minus forty three, sorry forty five, यानी कितना काम बचा तीन। अब वो क्वेश्चन आपसे ये नहीं पूछ रहा कंप्लीट, वो कह रहा है कौन से डे में काम खत्म होगा। The work will finish on Thursday, the work will finish on ten day, in ten day गलत, दस दिन में तो मेरा फोर्टी फाइव काम खत्म हो रहा है आउट ऑफ फोर्टी एट। इसका मतलब बचा हुआ काम कौन से दिन में जाएगा, ग्यारहवें दिन में। आप देखो जरा, ये भी होपफुली आपने नोट कर लिया होगा। अब चलो जरा भाई इसकी कैलकुलेशन में, अब इलेवेंथ डे कौन सा पड़ेगा जरा देखते हैं जरा, चलो ध्यान से देखो जरा, बिल्कुल आराम से बताऊंगा, कोई दिक्कत नहीं। देखो Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, यानी one day, two day, three day, four day, five day, six day, seven day, eight, nine, ten, eleven, यानी इलेवेंथ डे कौन सा पड़ेगा आपका भाई थर्सडे, तो क्या आंसर आएगा ओनली ए। क्लियर। तो बहुत शानदार क्वेश्चन थे जो आज हमने किए पांच। तो प्लीज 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 इस वीडियो को मेरे बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों, मेरे होनहार बच्चों, मेरे आईएएस बनने वाले बच्चों, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना, समझ रहे हो? दबा दो वो अंगूठा ऐसे वाला, ठीक है, और जो बेल है उसे भी दबा दो। Please like share subscribe, thank you. चलिए अब मैं आपको एक शानदार कॉन्सेप्ट के बारे में बताऊंगा। बिल्कुल जी सही पकड़े हैं। वो क्या है मेरा micro courses and micro works. Micro courses क्या होता है, do you know that? पता है किसी को? Please raise your hand. हाँ जी हाँ जी, क्या हो गया फिर घर बैठ के हाथ नहीं खड़े कर सकते क्या? क्या हो गया सर ने पूछा है। देखो माइक्रो कोर्स वो शानदार कॉन्सेप्ट है जिसमें आप क्या करोगे, आपको पता तो है बिल्कुल जी, तैयारी आपकी फ्लोलेसली चलती है। मतलब अगर कोई पर्टिकुलर टॉपिक करना चाहो ना, सपोज करो आपकी तैयारी चल रही है ना, आपको उस टॉपिक में दिक्कत आ रही है, आपको यार ये तैयारी कहाँ से करूं मैं, मुझे तो पूरा कोर्स नहीं खरीदना, इतने ज्यादा पैसे क्यों पे करने, तो माइक्रो कोर्सेज शानदार कॉन्सेप्ट है, पूरा डिटेल में समझाता हूँ। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्या क्या मिलने वाला है बेटा हमें, फुल कोर्स का लिंक, माइक्रो कोर्स का लिंक और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक। क्लियर?
चलिए भाई चूज एग्जाम करेंगे तो ये मेरा एसएससी सीजीएल एग्जाम, ओह माफ कीजिएगा, मेरा है यूपीएससी सीसेट एग्जाम। चलिए देखिए जरा, ये सारे सब्सक्रिप्शन हैं मेरे बच्चों, ये वीडियो कोर्सेज हैं सीसेट के लिए, और ये मेरे वीडियो कोर्सेज, टेस्ट कोर्सेज, और ये मेरे हैं माइक्रो कोर्सेज। क्लियर। चलिए सिविल सर्विसेज सीसेट, अगर आप बात करें UPSC online CSAT topic wise micro courses, मतलब माइक्रो कोर्स एक वो कॉन्सेप्ट है जिसमें आप टॉपिक वाइज चलोगे, मतलब आपका पूरा टॉपिक नहीं रहा, टॉपिक हो गया या उसका सब टॉपिक हो गया। क्लियर। जैसे जैसे आप क्या करेंगे, जैसे देखो यहाँ देख सकते हो साथ साथ मैथ एंड मेंटल एबिलिटी। आप क्या करो, जैसे अगर आपको जैसे नंबर सिस्टम बहुत सारा आ रहा है, बीस करोड़ क्वेश्चन आ रहे हैं, तो नंबर सिस्टम करना है। क्लियर। तो देखो आपके इस नंबर सिस्टम है, टोटल लेक्चर्स दस हैं इसमें। क्लियर। यहाँ पे देखो आपको दिख रहा है सारे सारे ड्यूरेशन। क्लियर। इसको आप में क्या मिल रहा है, इसमें आपको नो वेब नोट्स मिल रहे हैं और आपको यहाँ पे 423 के अराउंड मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिल रहे हैं। क्लियर। अगर डिटेल में आपको दोबारा खोल के दिखाऊं, देखो यहाँ पे क्या है, चलिए देखिए जरा, अगर मैं पूरे बंडल की बात करूं थ्री फाइव सिक्स टू का पूरा बंडल है, बट अगर नंबर सिस्टम की बात करें, देखो क्या है मेरे पास टू वन बाईस से पच्चीस परसेंट आ रहा है बेसिकली। क्लियर। आपके पास दस लेक्चर्स हैं, तीन सौ चौबीस रुपए का सिर्फ है। आपके पास नो वेब नोट्स और four twenty three multiple choice question मुझे देखने में मिल रहे हैं। अब छह मिनट का ट्रायल दिया गया, ट्रायल का क्या फायदा है, मतलब इस छह मिनट के ट्रायल में आप देखोगे क्या क्वालिटी आपको प्रोवाइड की गई है, किस तरह से टीचर पढ़ा रहा है, ये इसीलिए मेरे प्यारे बच्चों। क्लियर। तो आप इसको देखिए, यहाँ पे 423 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, मतलब 423 क्वेश्चन, मतलब 423 प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी इंक्लूड है इसमें। कहने का मतलब क्या है कि आपके पास क्या है, एक तरह से टेस्ट सीरीज की तरह ही है कि अगर आप चैप्टर खरीदते हो ना, 423 क्वेश्चन को आप 20 25 30 क्वेश्चन के बंडल में बना के दे सकते हो, और वैसा ही टेस्ट खुलेगा ऑनलाइन जैसा यूपीएससी कंडक्ट कर रही है, जैसा आपका सीसेट का एक्चुअली में एग्जाम होने वाला है, तो एग्जाम की प्रैक्टिस भी आपकी हो जाएगी इसमें। क्लियर। नो वेब नोट्स, मतलब इन वेब नोट्स का काम क्या है कि चैप्टर को समझाना, भाई कोई थ्योरी हो सकती है, कोई आपके शॉर्ट क्वेश्चंस हो सकते हैं, कुछ नोट्स हो सकते हैं बेसिकली। क्लियर। चलिए सिंप्लीफिकेशन एक सौ चौदह रुपए का ऑलमोस्ट पंद्रह से सोलह परसेंट एक वेब नोट्स और एक सौ सत्रह मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। परसेंटेज की अगर बात करें आपके पास क्या है, मेरे पास वन सिक्सटी एट का चार लेक्चर्स हैं, चार वेब नोट्स है, two seventy nine multiple choice question इसमें दिए गए हैं, छह मिनट का ट्रायल है। परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन आपके पास ऑलमोस्ट नौ परसेंट का एक सौ सत्ताईस, तीन लेक्चर, तीन web notes, one ninety five multiple choice question.
टाइम एंड डिस्टेंस की अगर बात करें, आपके पास 161 के थ्री लेक्चर से चार वेब नोट्स और 344 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में दिए हुए हैं। एवरेज एक सौ तिरसठ रुपए का पांच लेक्चर, दो वेब नोट्स और 263 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। क्लियर। नंबर सीरीज की बात करें, ठीक है, जैसे मैं सब टॉपिक्स की बात करें, डीआई, डीआई का सब टॉपिक है आपका line chart, pie chart, mix graph, bar chart. तो लाइन चार्ट अगर करना हो सिर्फ और सिर्फ फिफ्टी वन रुपीज का। क्लियर। ऐसे ही हर चैप्टर के साथ आपको छह मिनट का ट्रायल मेरे बच्चों मिल रहा है, तो प्लीज इसे देखिए। ट्रायल लेने में कुछ नहीं जा रहा, बट अगर लोगे तो आपका फायदा होगा, कुछ तो सीख के ही जाओगे। क्लियर, इतना मुझे पता है, भरोसा है मुझे, हमने क्या पढ़ा रखा है उस पर। क्लियर। जैसे लॉजिकल रीजनिंग और एनालिटिक एबिलिटी की बेटे मेरे बच्चों में बात करूं, क्या मेरे पास टू सिक्स फाइव वन, छब्बीस सौ इक्यावन रुपए का पूरा कोर्स है। बट पजल टेस्ट की बात करूं तो फोर्टी सेवन का, रैंकिंग एंड ऑर्डर की बात करूं एक सौ तीस का, आपका स्टेटमेंट कंक्लूजन की फोर्टी टू, डायरेक्शन सेंस हो गया one twenty one, syllogism one fifty five, cube and dice eighty five, coding and decoding one eighty five, blood relation की बात करेंगे वन थर्टी सेवन। ठीक है, इस तरह से ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपको दिए गए हैं, चैप्टर्स दिए गए हैं, चैप्टर के क्वेश्चन दिए गए हैं, वेब नोट्स और छह मिनट के ट्रायल के साथ हर चैप्टर के साथ, और यहाँ पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी दिए गए हैं with included test series. Clear. Test series कौन से, चैप्टर वाइज। क्लियर। अब मैं आपको एक मेंटर, बड़ा भाई सर कुछ भी मान लो, उसके राय बहुत अच्छी राय देने लगा हूँ। ये देखो, जैसे इंग्लिश का पूरा कोर्स मेरे पास सिर्फ और सिर्फ फोर वन टू का, सिर्फ चार सौ बारह का, क्योंकि अगर देखो अब बात करोगे आपको पता है कि सिर्फ कॉम्प्रिहेंशन ही आता है बेसिकली, बट कॉम्प्रिहेंशन में एंटोनिम सिनोनिम तो आते हैं आपके पास, कहने का मतलब वोकैबुलरी का सेक्शन तो आता है, क्योंकि जो आपको लाइन में देगा ना उसका डेफिनेटली वो वर्ड का मीनिंग भी आपको पता होना चाहिए, या ये पूछना क्या चाह रहा है। तो मैं कहूंगा अगर आप ये ले रहे हो ना थ्री फोर्टी एट का, तो भाई सिक्सटी फाइव का भी ले लो। रीजन क्या है, वोकैबुलरी स्ट्रॉन्ग होनी बहुत जरूरी है। देखो इसमें क्या है, course, course covers frequently asked question on antonym and synonym in various exam, मतलब अलग अलग एग्जाम्स में जो क्वेश्चन दिए गए हैं ना वैसे ही क्वेश्चन आए हैं, ठीक है, जैसे क्वेश्चन आए वैसे ही दिए गए हैं। क्लियर। तो please like share subscribe the channel as well as the video. अब देखो मैं बताता हूँ कुछ, भाई ये क्या है, ये हमारे सितारे हैं जिनकी रोशनी आज सूर्य से भी ज्यादा है। क्यों? क्योंकि आईएएस ऑफिसर बन चुके हैं। बाईस के सिलेक्शन की बात करें इसका स्पष्ट होगा all over India A I R, all over India rank कितना था फिफ्टी वन। मैं अर्नब की बात करूं फिफ्टी सिक्स, जतिन की बात करूं नाइनटी वन, और भाई बहुत लंबी लिस्ट है, बहुत लंबी लिस्ट है। पच्चीस साल से नंबर वन, बाईस सौ प्लस सिलेक्शन के साथ ऐसी नहीं abhimanu IAS. रीजन है उसका, रीजन क्या है, ये वर्ड्स, ये इनके वर्ड्स गोल्डन सुनहरे शब्द जो अंकित हैं आज, और एक गवाह देते हैं कि abhimanu IAS कितना स्ट्रॉन्ग पढ़ाते हैं भाई, कितना स्ट्रॉन्गली एक एक सिंगल सिंगल बच्चे को हम फोकस करते हैं। ये देखो सब लिखा हुआ है। मैं भी बोलूंगा कोर्स लेना नहीं लेना मतलब, बट इसको पढ़े बिना मत जाना। क्लियर, प्लीज इसको पढ़ो, आपको पता चलेगा इन्होंने तैयारी कैसे की। Because ये अब एक नॉर्मल स्टूडेंट के वर्ड है जो यूट्यूब पे बैठ के लेक्चर दे रहे हैं, ये वो वर्ड है जो abhimanu IAS, abhimanu IAS में क्लियरेंस के बाद इन्होंने लिखे हैं। क्लियर। तो कुछ कहते हैं शब्द, कृपया इन शब्दों को थोड़ा इंपॉर्टेंस दीजिए, प्लीज पढ़िए। Thank you, please like share and subscribe the channel as well as the video. और बेटा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा फुल कोर्स का लिंक, माइक्रो कोर्सेज का लिंक और आपके किसका? व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक। Thank you.